Welcome to EGF Academy, मैं हूं doctor Geetanjali. Current affair series में आज का टॉपिक है
Plastic overshoot day report. Plastic overshoot day report यहाँ पे निकाली गई है। इसके हिसाब से 28 जुलाई 2030 को plastic overshoot day ऑब्जर्व किया गया था। अब देखते हैं कि ये होता क्या है। देखो, plastic overshoot day का मतलब होता है जब हमने इतना प्लास्टिक यहाँ पे प्रोड्यूस कर दिया कि हम इसका मैनेज नहीं कर सकते, हमारा जो मैनेजमेंट की कैपेसिटी है उससे ज़्यादा हमने प्रोड्यूस कर दिया प्लास्टिक, तो होगा क्या, उसका मैनेजमेंट नहीं होगा, तो ये जो प्लास्टिक है ये धीरे धीरे हमारे जो सी है, ओशन है, वहां तक पहुंच जाएगा। जिस जगह पे ये है, जैसे कि लैंडफिल है, लैंडफिल में ये टॉक्सिन्स क्रिएट करेगा, उससे डिजीज हो सकते हैं, हेल्थ को इम्पैक्ट हो सकता है। तो इसे ही हम कहते हैं plastic overshoot day, जब मैनेजमेंट की कैपेसिटी से ज्यादा हमने प्लास्टिक को प्रोड्यूस कर दिया। तो plastic overshoot day report यहाँ पे निकाली है किसने, अर्थ एक्शन ने। अर्थ एक्शन एक रिसर्च कंसल्टेंसी है जो कि स्विट्जरलैंड में बेस्ड है। इस फिगर में आप देखोगे कि अलग-अलग कंट्रीज का ओवरशूट डे, जो ग्लोबल overshoot day है वो आपका 28 जुलाई को था, लेकिन इसमें भी हर कंट्री का अलग-अलग प्रोडक्शन है प्लास्टिक का और मैनेजमेंट भी उनका अलग-अलग कैपेसिटी है, तो उसके हिसाब से हर कंट्री का अपना अलग-अलग plastic overshoot day है। इंडिया का अगर आप देखोगे तो 6 जनवरी को plastic overshoot day देखा गया। It means कि 6 जनवरी 2023 को ही इंडिया ने इतना प्लास्टिक जनरेट कर लिया था कि उसके बाद का जितना भी प्लास्टिक जनरेशन हुआ उसके मैनेजमेंट की कैपेसिटी नहीं है इंडिया के पास। तो ये काफी ज्यादा हार्मफुल सिचुएशन है एनवायरनमेंट के लिए कि हमारा प्लास्टिक पॉल्यूशन इतना ज्यादा बढ़ चुका है। अब नाइजीरिया का आप देखो, नाइजीरिया में 3 जनवरी को ही इतना प्लास्टिक प्रोड्यूस हो गया था, उसका मैनेजमेंट कैपेसिटी के बियॉन्ड। It means कि जो ये कंट्रीज हैं like Nigeria, India, Indonesia, Thailand, Brazil, Russia, इनका जो मैनेजमेंट कैपेसिटी है वो सही नहीं है, उसको इम्प्रूव करने की जरूरत है। इनके ऑपोजिट कुछ कंट्रीज लाइक डेनमार्क, डेनमार्क का जो overshoot day था वो था 26 दिसंबर को। It means कि इनकी मैनेजमेंट कैपेसिटी भी अच्छी है और ये प्लास्टिक पॉल्यूशन भी कम करते हैं। तो कुछ ऐसी कंट्रीज जिनका मैनेजमेंट कैपेसिटी is good, इसमें आते हैं डेनमार्क है, कनाडा है, France, USA, Switzerland, Australia, New Zealand, Japan, UK, ये सारी कंट्रीज। लेकिन यहाँ पे आप जितनी भी कंट्रीज को देखोगे like Peru, Kuwait, Pakistan, UAE, Egypt, Iran, इन सब का ईयर के फर्स्ट 1-2 मंथ में ही मैनेजमेंट कैपेसिटी एक्सीड हो चुकी है। तो ये एनवायरनमेंट के लिए काफी डेंजरस कंडीशन यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो ये जो रिपोर्ट पब्लिश की हुई है उसके हिसाब से जो plastic overshoot day जो कैलकुलेट किया जाता है वो मिसमैनेज्ड वेस्ट इंडेक्स निकाला जाता है। एक मिसमैनेज्ड वेस्ट का मतलब कि यही है जिस वेस्ट को हम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। तो mismanaged waste index is gap in waste management capacity and plastic consumption. It means कि कितना प्लास्टिक हमने प्रोड्यूस किया और कितने को हम मैनेज कर पाए।
उसी से निकलता है mismanaged waste index. Plastic pollution crisis report ने यहाँ पे बताया है 2023 में लगभग 68 मीट्रिक टन प्लास्टिक यहाँ पे प्रोड्यूस किया गया था, जो which entered nature. It means कि ये प्लास्टिक अनमैनेज्ड प्लास्टिक है, ये एज सच नेचर में आ चुका है, जो कि अब जब प्लास्टिक होता है वो इजीली डिग्रेडेबल नहीं होता है। वो क्या है, एक नॉन डिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर है जिसको कि बैक्टीरिया डिग्रेड नहीं कर पाते हैं। तो इसका जो लाइफ टाइम होता है वो 500 से 1000 ईयर्स तक हो सकता है। इट मीन्स कि हमने प्लास्टिक प्रोड्यूस करके अगर ऐसे ही फेंक दिया तो 500 हज़ार साल तक ऐसे ही रहेगा और उतना ज़्यादा वो डैमेजिंग इम्पैक्ट अपना करेगा। तो अभी यहाँ पे 68 मीट्रिक टन प्लास्टिक नेचर में आ चुका है जो कि अनमैनेज्ड है, और इस, इसमें भी 52% रिस्पॉन्सिबल है सिर्फ 12 कंट्रीज। सिर्फ 12 कंट्रीज नहीं, 52% मिसमैनेज्ड प्लास्टिक वेस्ट यहाँ पे प्रोड्यूस किया है। इंडिया भी उनमें से एक है। इंडिया के अलावा उसमें है Brazil, China, Indonesia, Thailand, Russia, Mexico, USA, Saudi Arabia, Congo, Iran, Kazakhstan. तो ये 12 कंट्रीज हैं जो 50% से ज़्यादा प्लास्टिक वेस्ट को जनरेट कर रही है और उसको मैनेज नहीं कर पा रही। Global mismanaged plastic waste by 2025, देखो 2025 तक सबसे ज़्यादा कौन प्रोड्यूस करने वाला है? चाइना। चाइना का प्रोडक्शन होगा 25.7 मिलियन मीट्रिक टन, सबसे ज़्यादा यहाँ पे ही प्रोड्यूस होगा और वो मैनेज नहीं होगा प्लास्टिक। इंडिया का अगर हम देखें तो लगभग 41,000 मीट्रिक टन मिसमैनेज्ड प्लास्टिक होगा। इसके अलावा और भी कंट्रीज का आप देख सकते हो, इंडोनेशिया में भी हाई मिसमैनेज्ड है, फिलीपींस, वियतनाम, ये सारी कंट्रीज हैं। 2025 तक इट मीन्स कि प्लास्टिक पॉल्यूशन और ज़्यादा बढ़ते रहेगा अगर रेगुलेटरी एक्शंस नहीं ले गए इंटरनेशनल लेवल पे और नेशनल लेवल पे भी। तो क्या इंपैक्ट होता है इस मिसमैनेज्ड प्लास्टिक का? देखो सबसे पहले तो प्लास्टिक मरीन पॉल्यूशन ये करता है, हमारे मरीन इकोसिस्टम तक प्लास्टिक पहुंच चुका है, ये थ्रेट है वाइल्ड लाइफ में, जितने भी जो ये ऑर्गेनिज्म है ये सब इसमें एंटेंगल हो जाते हैं। उन कुछ इंपॉर्टेंट इकोसिस्टम है जैसे कि कोरल रीफ इकोसिस्टम है, वो भी काफी डैमेज हो रहा है प्लास्टिक की वजह से। एक तो ये इंटेंगल होके मर जाते हैं और दूसरा उसको फूड समझ के कंज्यूम कर लेते हैं। आप फूड समझ के अगर कंज्यूम करेंगे प्लास्टिक को तो भी उनकी डेथ हो जाती है। केमिकल एक्सपोजर, देखो ingestion exposes animal to toxic bio accumulating POP. जो प्लास्टिक होता है, प्लास्टिक में कुछ कलर्स का भी यूज किया जाता है, वो कलर्स भी काफी टॉक्सिक होते हैं, वो कलर भी डैमेज करते हैं। और ये जो प्लास्टिक में ऐसे टॉक्सिकेंट होते हैं जो परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट है, इट मीन्स कि वो डिग्रेड नहीं होते हैं। अगर फिश ने प्लास्टिक को खा लिया, ओके, उसके अंदर वो पीओपी आ जाता है, परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट, उसके बाद हम फिर उस फिश को खा रहे हैं तो ये पीओपी हमारी बॉडी में भी आ जाता है और उसके बाद फिर ये ह्यूमंस को भी हार्म करता है। तो इंडिया का plastic overshoot day 6 जनवरी को ही हो चुका था। इंडिया में पर पर्सन जो कंजम्पशन है प्लास्टिक का 5.3 किलोग्राम है, जो कि ग्लोबल एवरेज से काफी कम है। ग्लोबली पर पर्सन जो कंजम्पशन है प्लास्टिक का 20.9 किलोग्राम है, 20 किलोग्राम पर पर्सन यहाँ पे कंज्यूम होता है।
इंडिया में कितना 5.3, लेकिन इंडिया की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है कि वो जो प्लास्टिक का टोटल अमाउंट होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इट मीन्स कि पॉपुलेशन को कंट्रोल करना भी बहुत ज़रूरी है। तो इंडिया में क्या-क्या इश्यूज हैं प्लास्टिक वेस्ट के? देखो, poor waste management infrastructure, waste produce हो तो ठीक है, लेकिन उसका मैनेजमेंट अगर हम कर सकें तो हम ज़्यादा वेस्ट भी प्रोड्यूस कर सकते हैं if we are capable of managing it. तो इसलिए inadequate waste management, waste management आपको इस तरीके का दिखाई देगा लैंडफिल के एरिया जहाँ पे कि बहुत ही खराब सिचुएशन है, डिजीज वगैरह यहाँ पे ग्रो हो सकती है, बैक्टीरिया, वायरसेस, इंसेक्ट्स वो सब ग्रो करते रहते हैं यहाँ पे। तो जितने भी जो मेजॉरिटी ऑफ म्यूनिसिपल अथॉरिटीज़ हैं, फैसिलिटीज़ नहीं है, सही फैसिलिटीज़ नहीं है कि जो वेस्ट है उसको सेग्रीगेट किया जाए, उसके बाद उसको सेग्रीगेशन का कलेक्शन, ट्रांसपोर्टेशन, रिसाइकलिंग। प्लास्टिक को अगर हम रिसाइकल कर सकें तो उसमें से हम एनर्जी भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं प्लास्टिक से। उसके लिए टेक्नोलॉजी को डेवलप करने की ज़रूरत है, जो म्यूनिसिपल अथॉरिटीज़ हैं उनका कैपेसिटी बिल्डिंग की ज़रूरत है, जो कि इंडिया में काफ़ी लैकिंग है ये। तो सिग्निफिकेंट पोर्शन जितना भी प्लास्टिक वेस्ट होता है वो ज़्यादातर जाता है लैंडफिल में और फिर वहाँ पे ये करता है पोल्यूशन। सीएससी की रिपोर्ट के हिसाब से CSC centre for science and environment, ये एक एनजीओ है जो कि एनवायरनमेंट पे काम करता है, उसके हिसाब से इंडिया में जितना भी प्लास्टिक पॉल्यूशन होता है उसका सिर्फ 12.3% ही रिसाइकिल होता है और 20% को इंसिनरेट किया जाता है। इंसिनरेट क्या होता है? ये इंसिनरेटर्स हैं। तो इंसिनरेशन के प्रोसेस में जो भी वेस्ट होता है, चाहे वो प्लास्टिक वेस्ट हो या किसी भी तरीके का वेस्ट हो, उसको इन इंसिनरेटर में काफ़ी हाई टेम्परेचर पर लगभग 750 डिग्री सेल्सियस से ऊपर बर्न कर देते हैं। उससे एनर्जी बनती है, उस एनर्जी का यूज किया जा सकता है इलेक्ट्रिसिटी के प्रोडक्शन में। लेकिन ये जो इंसिनरेशन की फैसिलिटीज है ये एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होते हैं, सो दैट्स वाई ये इंस्टॉल्ड नहीं होते हैं ज़्यादातर जगहों पर। अगर हम इसको इंस्टॉल कर सकें और इससे जो प्लास्टिक है और बाकी तरीके का भी जो वेस्ट है उन सबसे अगर हम एनर्जी एक्सट्रैक्ट कर सकें तो वो वेस्ट को मैनेजमेंट करने का एक इफेक्टिव तरीका हो सकता है। लेकिन इंडिया में आप देखोगे सिर्फ 20% ही प्लास्टिक वेस्ट का इंसिनरेशन होता है। एक्चुअली प्लास्टिक में काफ़ी ज़्यादा एनर्जी होती है, हम काफ़ी एनर्जी उसमें से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो हमें ज़रूरत है इस तरीके की फैसिलिटीज़ को, जैसे इंसिनरेटर है, पायरोलाइसिस है, इन सब चीज़ों को अवेलेबल करवाने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पे।
अब प्लास्टिक को मैनेज करने के लिए कुछ लॉज भी बने हैं, जैसे कि प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016, जो इम्पोर्टेंट प्रोविजन है इसके। तो इसमें फर्स्ट इज कि जो प्लास्टिक बैग है उसकी जो थिकनेस है, थिकनेस को बढ़ा दिया गया। पहले कितना था, 40 माइक्रोन, उसके बाद कर दिया इसको 50 माइक्रोन 2016 में। क्योंकि इससे होता है क्या है कि जो बहुत पतला, बहुत थिन होता है प्लास्टिक, वो जल्दी फ्रेगमेंट हो जाता है और ऐसे छोटे-छोटे इससे क्या बन जाते हैं, माइक्रो प्लास्टिक बन जाते हैं छोटे-छोटे। उसके बाद ये जब पहुँचता है माइक्रो प्लास्टिक किसी भी एक्वेटिक एनवायरनमेंट में, तो उसको मरीन ऑर्गेनिज्म के वो अंदर पहुँच जाता है, जैसे फिशेस के अंदर पहुँच गया, फिर उस फिश को हमने कंज्यूम किया तो फिर वो हमारी बॉडी में भी पहुँच गया। तो अगर इसकी थिकनेस को बढ़ा दिया जाए, जैसे अभी 40 से 50 कर दिया गया, तो उससे ये फ्रेगमेंटेशन नहीं होगा, इसका ज्यादा फ्रेगमेंटेशन, माइक्रोप्लास्टिक कम बनेगा। तो ये इसका पर्पज है। इसके साथ ही इसी में 2016 का जो रूल था उसमें ये कहा गया था कि जो प्लास्टिक वेस्ट है उसको रोड कंस्ट्रक्शन में यूज किया जाए, जहाँ पे भी ये रोड्स वगैरह बन रही है वहाँ पे यूज किया जा सकता है, because जो प्लास्टिक होता है उसकी अच्छी स्ट्रेंथ होती है, वो वाटर से डैमेज नहीं होता, तो उससे जो रोड बनती है वो काफी स्ट्रांग, उसमें स्ट्रेंथ भी आएगी और प्लास्टिक को यूज भी किया जा सकता है। एनर्जी रिकवरी, उसमें से एनर्जी रिकवर किया जाए, जैसे कि इंसिनरेटर्स जो होते हैं उसमें अगर प्लास्टिक को बर्न करते हैं तो उससे एनर्जी मिलती है, इलेक्ट्रिसिटी बन सकती है, इस तरीके के काम में यूज किया जा सकता है। वेस्ट टू ऑयल, ऑयल बनाने की प्रोसेस में भी यूज किया जा सकता है। तो ये सारे 2016 के रूल में बोले गए थे। इसके अलावा रूरल एरियाज में भी, क्योंकि प्लास्टिक का यूज पहले रूरल एरिया में कम होता था, सिटीज में ज्यादा होता था, अब रूरल एरिया में भी पहुँच चुका है प्लास्टिक, तो रूरल एरियाज को भी अब इन रूल्स के एम्बिट में रख दिया गया है, वहाँ पे भी लागू होंगे अब ये रूल्स। ऑल्सो जो वेस्ट जनरेटर है, यानी कि जो कंपनीज प्लास्टिक को बनाती हैं, उनको कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि आप जितना प्लास्टिक मार्केट में रिलीज कर रहे हो, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको आपको वापस भी लेना है, लेके उसको मैनेज करना है। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी इंट्रोड्यूस किया गया था यहाँ पे। इसके बाद आता है plastic waste management amendment rule 2018। देखो 2018 में जब ये रूल आता है, इसमें ये बोला गया phasing out of multi layered plastic. जो मल्टी लेयर्ड प्लास्टिक है, इस तरीके के जो आप पैकेट्स देखते हो उनमें मल्टी लेयर्ड प्लास्टिक होता है। ये होते क्या मल्टी लेयर्ड? इट मीन्स कि कोई भी मटेरियल जिसमें एक लेयर तो प्लास्टिक की है, उसके बाद प्लास्टिक की जो फर्स्ट लेयर है that is the main ingredient, उसके साथ और भी लेयर्स हैं उसमें, जैसे कि paper, paper board, polymeric material, aluminium foil, ये सब भी लगा हुआ है, तो उसको बोला जाता है मल्टी लेयर्ड प्लास्टिक। अब ऐसा मल्टी लेयर्ड प्लास्टिक जो कि रिसाइकलेबल भी नहीं है, उसमें से कोई एनर्जी भी रिकवर नहीं हो सकती और कोई ऑल्टरनेटिव यूज भी नहीं है, मतलब कि एक बार उसको यूज करो फिर वो बेकार है, तो उनको फेज आउट करना है, वो हटाना है एनवायरमेंट से। ये था 2018 का जो अमेंडमेंट रूल था उसमें। फिर अमेंडमेंट रूल आता है 2022 का। 2022 में एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके आया गया था, मतलब कि पहले जो मैन्युफैक्चरर थे प्लास्टिक को बनाने वाली कंपनी, सिर्फ उन्हीं का रोल, उनको ही ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी कि वो जितना भी प्लास्टिक बना रहे मार्केट में रिलीज कर रहे उसको वापस लेंगे। इस, इसके बाद इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सटेंड कर दिया गया था कि जो कंपनीज मैन्युफैक्चरिंग है उसके बाद जो रिटेलर्स जो है, जो उसको बेच रहे हैं, उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्लास्टिक का कुछ पोर्शन उनको वापस कलेक्ट करना है, उसको मैनेज करना है। Fast track of elimination of single use plastic, जो सिंगल यूज प्लास्टिक है, इट मीन्स कि जो सिर्फ एक बार हम यूज करते हैं, डिस्पोजेबल्स जो होते हैं और उसके बाद फेंक देते हैं, उनको एलिमिनेट करना है और उसका कोई ऑल्टरनेटिव पे काम किया जाएगा, ऑल्टरनेटिव्स को प्रमोट किया जाएगा।
इसके साथ ही यहाँ पे जो प्लास्टिक बैग की थिकनेस है, पहले कितनी करी थी, 50 माइक्रोन करी थी, 50 से 75 माइक्रोन कर दिया गया सितंबर 30 2022 में। उसके बाद इसको और भी बढ़ा दिया गया, 75 माइक्रोन से भी 120 माइक्रोन का प्लास्टिक का थिकनेस यहाँ पे कर दिया गया है दिसंबर 2022 के बाद से। इट मीन्स कि जितना ज्यादा थिकनेस बढ़ेगी प्लास्टिक की, उतना माइक्रो प्लास्टिक कम बनेगा और वो एक्वेटिक जो ऑर्गेनिज्म है उनको कम हार्म करेगा। एंड प्लास्टिक आइटम्स कुछ कंप्लीटली बैन कर दिए गए हैं यहाँ पे 2022 से, जिसमें कि जैसे कि ईयरबड्स है, plastic sticks for balloons, plastic flag, polystyrene for decoration, plates, cups, glasses, cutleries, ये जो सिंगल यूज के जो प्लास्टिक हैं उनको यहाँ पे 1 जुलाई 2022 से बैन कर दिया गया है।
इस वीडियो का पीडीएफ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। करंट अफेयर्स सीरीज को फॉलो करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। You can join our affordable courses for your better preparation. Website link is given in the description box.